Hello dear students, welcome back. Last class में हम area ऑफ triangle पे क्वेश्चन कर रहे थे। हम लोगों ने area ऑफ triangle का फॉर्मूला देखा था और area ऑफ triangle पे एग्जांपल कर रहे थे। तो I hope आपने फॉर्मूला लर्न कर लिया होगा और हम लोगों ने जो एग्जाम्पल देखा था वो एग्जाम्पल सब आपको समझ में आ गए होंगे और आपने उन एग्जाम्पल्स को खुद से सॉल्व भी किया होगा। चलिए आज फर्दर कुछ और एग्जाम्पल्स देखते हैं। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास। नेक्स्ट क्वेश्चन है find the area of an isosceles right triangle if one of its equal sides is 20 centimetre long. देखिए क्या कहा जा रहा है कि आपको area फाइंड आउट करना है। क्या फाइंड आउट करना है आपको? area फाइंड आउट करना है। किसका area फाइंड आउट करना है? Isosceles right triangle. Isosceles right triangle का मतलब क्या हुआ? पहले तो राइट triangle होना चाहिए और वो राइट triangle जो है वो आइसोसेलेस triangle होना चाहिए। फिर आगे क्या बोला है? If one of its equal sides is 20 centimetre, मतलब जो इक्वल साइड है, जो आइसोसेलेस आपका triangle है, आइसोसेलेस triangle का जो इक्वल साइड है उसका लेंथ कितना गिवन है? वो गिवन है 20 सेंटीमीटर। गिवन है आपको कि if one of its equal side is 20 centimetre long. तो सबसे पहले आप क्या करिए, एक डायग्राम बना लीजिए, ठीक है ना। तो एज्यूम कर लीजिए कि ए बी सी आपके पास क्या है, ये एक आइसोसेलेस राइट triangle है। पहली बात तो ये राइट triangle है, मतलब इसमें एक एंगल क्या होना चाहिए, राइट एंगल होना चाहिए। और ये आइसोसेलेस triangle है, मतलब इसमें क्या होना चाहिए, कोई दो साइड आपस में इक्वल होना चाहिए। तो ए बी सी हमने राइट एंगल triangle एज्यूम किया, जिसमें कि एंगल बी, एंगल बी क्या है हमारे पास, right angle. Angle B right angle है, तो आपको पता है कि राइट एंगल के अपोजिट जो साइड है उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम बोलेंगे हाइपोटेनस। उसको क्या बोलेंगे, हाइपोटेनस। ध्यान दीजिएगा, in a right angle triangle the side opposite to right angle is called hypotenuse. So A C जो है ये 90 डिग्री के अपोजिट साइड है, क्योंकि हमने एज्यूम किया कि triangle ए बी सी क्या है, राइट एंगल triangle है, जिसमें कि एंगल बी क्या है, ये राइट एंगल है, मतलब एंगल बी क्या है, ये 90 डिग्री है। तो ए सी क्या होगा, ये हाइपोटेनस हो जाएगा। और किसी भी राइट एंगल triangle में हाइपोटेनस जो होता है वो लॉन्गेस्ट साइड होता है। तो अभी बचे ये दो साइड आपके पास बी सी और ए बी। तो एज्यूम कर लीजिए ये क्या है, दोनों इक्वल हैं, क्योंकि यहाँ पे बोला गया है कि आपके पास जो triangle है वो आइसोसेलेस राइट triangle है। तो हम यहाँ पे ए बी और बी सी को इक्वल एज्यूम कर रहे हैं। अगर आप ए बी और बी सी को इक्वल बोल रहे हैं और ये एंगल बी ऑलरेडी 90 डिग्री है ही, तो triangle ए बी सी क्या है, ये आइसोसेलेस राइट triangle है। ये क्या है, आइसोसेलेस राइट triangle. और एज्यूम कर लीजिए कि यहाँ पे कोई एक साइड आइदर बी सी और ए बी, इनमें से कोई एक साइड क्या है, 20 सेंटीमीटर। तो ऑब्वियस सी बात है, अगर एक साइड आपने 20 सेंटीमीटर बोला हुआ है तो दूसरा साइड भी क्या होगा, ये 20 सेंटीमीटर लॉन्ग हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है ना कि ये दोनों साइड्स आपस में क्या इक्वल हैं। तो अगर आप एक साइड किसी वन साइड को 20 सेंटीमीटर बोल रहे हैं तो another side will always be 20 centimetre in this case, because triangle A B C is isosceles triangle. तो आपने क्या एज्यूम किया यहाँ पे, A B C isosceles right triangle, जिसमें कि एंगल बी क्या है, एंगल बी राइट एंगल है, और ए बी और बी सी ये दोनों साइड्स आपस में क्या है, इक्वल है।
ए बी और बी सी की लेंथ कितनी है, ये है आपके पास ट्वेंटी सेंटीमीटर। अब आपको area फाइंड आउट करना है, तो area of triangle आप फॉर्मूला अप्लाई कर दीजिए। ना आपको पता है area of triangle क्या होता है। Area of triangle is equals to half into base into corresponding altitude, ठीक है, half into base into altitude बोलिए, या आप बोलते हैं half into base into corresponding altitude. Corresponding altitude का मतलब क्या हुआ कि जिसको आप बेस कंसिडर कर रहे हैं उस पर ही जो अल्टीट्यूड ड्रॉ किया गया उसी की बात की जा रही है। तो area of triangle A B C, यहाँ पे triangle ए बी सी का area, तो अगर आप बी सी को बेस बोल रहे हैं, ध्यान दीजिए, अगर आप बी सी को बोल, बेस बोल रहे हैं तो ए बी क्या हो जाएगा, ए बी परपेंडिकुलर हो जाएगा, या बोल सकते हैं ए बी जो है वो अल्टीट्यूड हो जाएगा। अगर आप ए बी को परपेंडिकुलर बोल रहे हैं तो बी सी बेस हो गया आपके पास, अगर आप ए बी को बेस बोल रहे हैं तो बी सी क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर हो जाएगा। तो आप किसी एक को बेस कंसिडर करिए तो दूसरा साइड क्या हो जाएगा, यहाँ पे परपेंडिकुलर हो जाएगा ए बी और बी सी में से, क्योंकि ये राइट एंगल triangle है यहाँ पे, तो ये एंगल बी जो है ये राइट एंगल है, तो अगर आप बी सी को बेस कंसिडर कर रहे हैं तो ए बी परपेंडिकुलर है, और ए बी को बेस कंसिडर कर रहे हैं तो बी सी क्या है, परपेंडिकुलर है। तो आप लिख सकते हैं area of triangle A B C is equals to one by two into A B into B C. देखिए area of triangle A B C is equals to one by two into A B into B C. अब वैल्यूज रख दीजिए। So area of triangle A B C को यहाँ पे क्या बोला है हमने, ए बोला हुआ है। So A is equals to what, one upon two into A B की वैल्यू कितनी है, ट्वेंटी सेंटीमीटर। बी सी की वैल्यू देखिए, बी सी की वैल्यू कितनी है, ट्वेंटी सेंटीमीटर, तो ये हो जाएगा A is equals to one by two into twenty into twenty centimetre square. देखिए ए बी ट्वेंटी सेंटीमीटर और B C twenty centimetre, so twenty centimetre into twenty centimetre ये क्या हो जाएगा, twenty into twenty centimetre square. अब फर्दर देखिए आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, तो आप इस तरीके से क्या करिए, इस टू से इसको डिवाइड करिए, तो यहाँ पे आपके पास टू टेन या ट्वेंटी आ जाएगा। ध्यान दीजिए यहाँ पे क्या आ जाएगा, टू से ट्वेंटी को डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे टेन आ जाएगा। Now twenty into ten that is two hundred. So area क्या आ गया, area आ गया आपके पास two hundred centimetre square. So required area जो था, रिक्वायर्ड area क्या है आपके पास, टू हंड्रेड सेंटीमीटर स्क्वायर। देखिए सिंपल क्वेश्चन था, आपने यहाँ पे बेस क्लेरिफाई किया, अल्टीट्यूड क्लेरिफाई किया, या हम बोल सकते हैं base and corresponding altitude clarify किया। उसके बाद आपने क्या किया, area of triangle का फॉर्मूला लगा दिया और आपको आंसर मिल गया। तो सिंपल कॉन्सेप्ट है। चलिए फर्दर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, the area of a triangle is equal to that of a square whose each side measures 60 meter. Find the side of the triangle whose corresponding altitude is 90 meter. ध्यान दीजिए अब यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, the area of a triangle is equal to that of a square. मतलब ये जो triangle का area है ये क्या है, स्क्वायर के area के इक्वल है। triangle का जो area है वो क्या है, स्क्वायर के area के इक्वल है।
फर्दर क्या बोला गया आपसे? Whose each side measures 60 metres. तो ये कहा जा रहा है कि triangle का area जो है वो स्क्वायर के area से के इक्वल है और स्क्वायर का जो साइड है वो कितना है? 60 मीटर। अब आपको फाइंड आउट क्या करना है? Find the side of triangle. आपको triangle का साइड फाइंड आउट करना है। क्या फाइंड आउट करना है? triangle का side whose corresponding altitude is 90 metre. मतलब आपको वो साइड फाइंड आउट करना है जिसके करस्पॉन्डिंग जो अल्टीट्यूड है वो कितना है? 90 मीटर। करस्पॉन्डिंग अल्टीट्यूड कितना है? 90 मीटर। इसको आप ऐसे समझिए कि यहाँ पे कहा जा रहा है आपसे कि एक स्क्वायर है आपके पास, एज्यूम कर लीजिए स्क्वायर क्या है, ए बी सी डी। सो ये जो A B C D square है इसका साइड आपको गिवन है 60 मीटर। साइड कितना गिवन है? 60 मीटर। और एक कोई triangle है, एज्यूम कर लीजिए triangle आपके पास क्या है, पी क्यू आर। तो ये कहा जा रहा है कि इस स्क्वायर का जो area है उतना ही area क्या है, इस triangle का area है। या हम बोल सकते हैं ये triangle का जो area है ये क्या है, इस स्क्वायर के area के इक्वल है। और अगर हम बोलें कि ये जो पी एस है ये क्या है, अल्टीट्यूड है, किसके करस्पॉन्डिंग, क्यू आर के करस्पॉन्डिंग। तो आप ये क्यू आर की वैल्यू बताइए, जबकि आपको पी एस गिवन है, ये कितना है, 90 मीटर। क्वेश्चन ध्यान से देखिए, क्वेश्चन में यही कहा गया है the area of a triangle is equal to that of square. So area of this triangle is equal to this square whose each side measure 60 metre. ये कहा गया है साइड का मेजरमेंट जो है या स्क्वायर का जो साइड है वो कितना है, 60 मीटर। फिर क्या बोला गया, find the side of triangle whose corresponding altitude is 90 metre. So ये triangle का वो साइड फाइंड आउट करना है जिसके करस्पॉन्डिंग अल्टीट्यूड कितना है, 90 मीटर। तो हमने एज्यूम कर लिया है पी एस अल्टीट्यूड है करस्पॉन्डिंग टू क्यू आर और ये पी एस कितना है, ये हमारे पास 90 मीटर। तो हमको क्या करना है, ये क्यू आर फाइंड आउट करना है। तो सिंपल सी बात है, जब हम area of triangle कर रहे थे, ठीक है ना, area of triangle में हमारे पास क्या था, one by two into base into corresponding altitude, इसको हम यहाँ पे एच लिख रहे हैं। तो area of triangle is equal to one by two into base into corresponding altitude. Base मतलब ये क्या है, साइड ऑफ triangle है, या हम बोल सकते हैं side of triangle into corresponding altitude. So देखिए अल्टीट्यूड गिवन है, बेस तो फाइंड आउट ही करना है, मतलब साइड तो फाइंड आउट ही करना है। अगर हमको area मिल जाए तो हम आसानी से फाइंड आउट कर सकते हैं। I hope आपको ये बात समझ में आ रही होगी। और area मिल जाएगा क्योंकि कहा गया है कि area of triangle जो है ये क्या है, area ऑफ स्क्वायर के इक्वल है, और area ऑफ स्क्वायर हम फाइंड आउट कर लेंगे क्योंकि साइड तो हमको पता ही है। तो इजीली हमको क्या करना है, हमको पहले तो area of square find out करना है और वहाँ से हम area of triangle लिख लेंगे क्योंकि area ऑफ स्क्वायर जो है वो उतना ही area क्या है, triangle का है। हम बोल सकते हैं area of triangle and area of square ये क्या है, आपस में इक्वल है। और उसके बाद हम क्या करेंगे, बेस फाइंड आउट कर लेंगे क्योंकि हमारे पास करस्पॉन्डिंग अल्टीट्यूड है ही। तो देखिए गिवन क्या है, अल्टीट्यूड ऑफ triangle 90 मीटर है, side of square 60 metre given है। तो देखिए area ऑफ स्क्वायर क्या हो जाएगा, area ऑफ स्क्वायर हमको पता है area of square is equal to side square. So ये कितना हो जाएगा, area ऑफ स्क्वायर जिसको कि हम ए लिख रहे हैं, ये कितना हो जाएगा, 60 स्क्वायर मीटर स्क्वायर।
यहाँ से area कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपके पास 3600 metre square. So area of square आपके पास आ गया 3600 मीटर स्क्वायर। अब देखिए आपको गिवन है area of triangle is equals to area of square, मतलब ये triangle का जो area है क्या स्क्वायर के area के इक्वल है। तो हम कह सकते हैं area of triangle is equals to 3600 metre square. Area of triangle is equals to 3600 metre square. अब यहाँ पे देखिए साइड ऑफ triangle क्या हो जाएगा, side of triangle is equals to two into area of triangle divided by corresponding altitude. ध्यान दीजिए हमारे पास ये फॉर्मूला था, फॉर्मूला क्या था, area of triangle is equals to one by two into base into corresponding altitude, या हम बोल सकते हैं one by two into side into corresponding altitude. तो अब देखिए यहाँ से अगर आप साइड मतलब बेस की वैल्यू फाइंड आउट करना चाहेंगे तो आप क्या करेंगे, ये h जो है आपके पास h को इधर ट्रांसपोज करेंगे और ये टू, वन बाई टू को भी इधर ट्रांसपोज करेंगे, तो ये क्या हो जाएगा, ये देखिए ये टू आके इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो आपको क्या मिलेगा two into area divide by ये जो आपने अल्टीट्यूड लिखा है ये क्या होगा, इधर आके डिवाइड करेगा area को, तो आपको मिल जाएगा base is equals to two into area divide by height. या आप बोल सकते हैं ये कि side is equals to two into area divide by height या करस्पॉन्डिंग अल्टीट्यूड। सो आप लिख सकते हैं साइड ऑफ triangle, जिसको कि हम यहाँ एक्स लिख रहे हैं, x is equals to two into area divide by corresponding altitude. इसको फर्दर सॉल्व कर लीजिए। So side of triangle x is equals to कितना आ जाएगा, टू इंटू area की वैल्यू कितनी है three thousand six hundred divided by ये आपके पास करस्पॉन्डिंग अल्टीट्यूड कितना है नाइन्टी। सो आप लिख दीजिए two into three thousand six hundred divide by ninety, यहाँ से आपको एक्स की वैल्यू मिल जाएगी, ये कितनी आ जाएगी, ये आ जाएगी एटी मीटर। एक्स की वैल्यू कितनी मिल जाएगी एटी मीटर। सो एक्स आ गया एटी मीटर, इसका मतलब आप कह सकते हैं कि जो साइड है, साइड ऑफ triangle जो आपसे पूछा गया था, उसकी वैल्यू कितनी है, उसकी वैल्यू है एटी मीटर। सो अगेन देखिए सिंपल क्वेश्चन था, यहाँ पे आपको सिर्फ triangle नहीं दिया गया था, आपको triangle और स्क्वायर दिया गया था। सो इनडायरेक्टली आपको क्या किया गिवन था, triangle का area. मतलब अगर आपको स्क्वायर का साइड गिवन है तो ऑब्वियस सी बात है कि आप triangle का area फाइंड आउट कर सकते हैं। तो triangle का area जो है वो इनडायरेक्टली आपको फाइंड आउट करने के लिए दिया गया था। तो आपने triangle का area फाइंड आउट किया और अल्टीट्यूड गिवन था, area और अल्टीट्यूड के हेल्प से आपने बेस फाइंड आउट कर लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है a field in the form of a parallelogram has one of its diagonals 42 meter long and the perpendicular distance of this diagonal from either of outlying vertices is 10.8 meter. See figure. Find the area of the field. देखिए फिगर में आपको गिवन है, इससे ये आपके पास फिगर है ए बी सी डी, ये आपके पास एक फील्ड है। फील्ड क्या है, ये पैरेललोग्राम है। देखिए यहाँ पे गिवन है a field in the form of a parallelogram. So ये एक क्या है, पैरेललोग्राम है। आपसे ये कहा गया है कि इसका एक डायगोनल जो है वो कितना है, 42 मीटर, और आपको यहाँ डायग्राम में गिवन भी है।
और क्या कहा जा रहा है, the perpendicular distance of this diagonal from either of outlying vertices is 10.8 metre. मतलब ये जो दोनों वर्टाइसेस हैं, ठीक है ना, इन दोनों वर्टाइसेस से ये जो डायगोनल एसी है इसका जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है ये कितना गिवन है, 10.8 मीटर। या फिर आप कह सकते हैं देखिए डी एल परपेंडिकुलर है ए सी पे और बी एम परपेंडिकुलर है ए सी पे, तो आप कह सकते हैं डी एल कितना है, ये है 10.8 मीटर और बी एम ये भी कितना है, ये है आपके पास 10.8 मीटर। सो आपको फाइंड आउट करना है area of the field. तो सिंपल सी बात है, आप देख रहे हैं कि ए बी सी एक आपके पास triangle है, ए बी सी triangle है, यहाँ पे आपको बेस ए सी पता है और परपेंडिकुलर बी एम पता है। और दूसरा triangle देखिए यहाँ पे ए सी डी है आपके पास, यहाँ पे आपको बेस ए सी पता है एंड परपेंडिकुलर डी एल भी पता है आपको। सो, आप क्या कर सकते हैं, आप triangle A B C and triangle A D C find out करके उनके area को ऐड कर सकते हैं, या आप सिंपली लिख सकते हैं area of this field A B C D is equals to what, area of triangle A B C plus area of triangle A C D, और आप उसको सॉल्व करेंगे आपको आंसर मिल जाएगा। I hope आपको ये बात समझ में आ रही होगी। तो चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। सो, हमारे पास क्या है, देखिए हमारे पास A C is equals to forty two metre, D L is equals to B M that is what ten point eight metre, ये आपको ऑलरेडी गिवन ही है। तो अगर हम ये फील्ड हमारे पास जो है ए बी सी डी, इसका area फाइंड आउट करना चाहें तो ए बी सी डी का area क्या होगा, ये होगा area of triangle A B C plus of area of triangle A D C, या आपका ये area of triangle A C D. तो हम लिख ले रहे हैं area of field A B C D, जिसको कि हम ए कह रहे हैं यहाँ पे, A is equals to what, that is area of triangle A B C plus area of triangle A D C. अब देखिए triangle ए बी सी का जो area है वो क्या हो जाएगा, half into base into altitude, या आप बोल सकते हैं half into base into corresponding altitude. So अब देखिए यहाँ पे आप देख रहे हैं कि बी एम जो है ये अल्टीट्यूड है, किस पे ड्रॉ किया गया है, ए सी पे ड्रॉ किया गया है। तो अल्टीट्यूड पता है तो हम वही बेस कंसिडर करेंगे जहाँ पे हमको अल्टीट्यूड गिवन है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए सी आपके पास बेस हो गया और बी एम ये क्या हो गया, अल्टीट्यूड हो गया। तो triangle ए बी सी का area क्या हो जाएगा, one by two into A C into B M. Further हम बात करें triangle ए डी सी की, तो triangle ए डी सी में देखिए हमको डी एल पता है और डी एल कहाँ पे ड्रॉ किया गया है, ए सी पे ड्रॉ किया गया है। यहाँ बोल सकते हैं D L is perpendicular to A C. So यहाँ पे ए सी को बेस कंसिडर कर लीजिए और डी एल को क्या कर लीजिए, करस्पॉन्डिंग अल्टीट्यूड या करस्पॉन्डिंग हाइट भी बोल सकते हैं आप। तो ये हो जाएगा area of triangle A D C is equals to one by two into A C into D L. अब देखिए आप यहाँ पे क्लियरली देख पा रहे हैं ए सी जो है ये यहाँ पे भी प्रेजेंट है, ए सी यहाँ पे भी प्रेजेंट है, वन बाई टू यहाँ प्रेजेंट है एंड वन बाई टू यहाँ प्रेजेंट है, दोनों टर्म में प्रेजेंट है। तो आप क्या कर सकते हैं, वन बाई टू ए सी आप कॉमन ले सकते हैं। अगर आप one by two A C common ले लेंगे तो इस टर्म से आपको क्या मिलेगा, बी एम, और इस टर्म से आपको क्या मिलेगा, डी एल। तो आप लिख सकते हैं area A is equals to या area of field A B C D, जिसको कि आपने ए लिखा हुआ है, तो A is equals to one by two into A C in bracket B M plus D L.
सो वैल्यूज रख दीजिए। Area is equal to क्या हो जाएगा? One by two into forty two. A C की वैल्यू आपके पास कितनी है? फोर्टी टू है। इन ब्रैकेट बी एम आपके पास कितना है? टेन पॉइंट एट और डी एल भी कितना है? टेन पॉइंट एट। तो आप लिख सकते हैं area is equal to one by two into forty two into in bracket ten point eight plus ten point eight bracket close metre square. इसको आप सॉल्व कर दीजिए। इसको आप सॉल्व करेंगे तो ten point eight plus ten point eight ये कितना हो जाएगा आपके आपके पास? ये हो जाएगा twenty one point six. So area is equal to क्या आ जाएगा? One by two into forty two into twenty one point six metre square. And आप क्या करिए, इसको सॉल्व कर दीजिए। आप वन ये फोर्टी टू को टू से डिवाइड कर दिए, उसके बाद क्या करिए, जो वैल्यू आएगी उसको ट्वेंटी वन पॉइंट सिक्स से मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपको कितना मिलेगा? Four hundred fifty three point six metre square. So आपका आंसर आ गया four hundred fifty three point six metre square. So simply ये जो आपके पास फील्ड है ए बी सी डी, इस फील्ड का एरिया जो है ये कितना है? Four hundred fifty three point six metre square. Simple question था। आपने क्या किया, फील्ड ऑलरेडी आपको दो triangle में डिवाइड करके गिवन था, आपके पास triangle का बेस था और करस्पॉन्डिंग अल्टीट्यूड था, तो आपने बेस और करस्पॉन्डिंग अल्टीट्यूड से triangle का एरिया फाइंड आउट कर लिया, दोनों triangle का एरिया फाइंड आउट करके ऐड कर दिया और आपको आंसर मिल गया। आपको आंसर क्या फाइंड आउट करना था, वो फाइंड आउट करना था ये जो आपके पास फील्ड है इसका एरिया, तो आपने एरिया फाइंड आउट कर लिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, find the area of equilateral triangle having each side four centimetre. तो अब आपको याद होगा कि इक्विलेटरल triangle का एरिया फाइंड आउट करने के लिए हम लोगों ने एक फॉर्मूला पढ़ा है। क्या पढ़ा है हम लोगों ने? Area of equilateral triangle is equals to root three by four side square. तो यहाँ पे देखिए आपको साइड गिवन है, साइड क्या गिवन है, side of equilateral triangle given है आपको फोर सेंटीमीटर, और आपको पता है कि area of equilateral triangle is equals to क्या है, root three by four into side square. So आप वैल्यूज रख दीजिए, सिंपल क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पे कोई आपको परेशानी नहीं होगी इसको सॉल्व करने में। साइड गिवन है आपको, क्या है, इक्विलेटरल triangle का साइड गिवन है, एरिया फाइंड आउट करना है, और एरिया का फॉर्मूला आपके पास है, area is equals to under root three divided five divide by four into side square. आपको ये फॉर्मूला पता है, सिर्फ आपको यहाँ पे साइड की वैल्यू लिखनी है और आपको आंसर मिल जाएगा। सो आप लिख सकते हैं area of triangle equilateral triangle, जिसको कि आपने ए बोला हुआ है। So A is equals to under root three by four into side square मतलब फोर का square and four square is equals to what, four into four. So area क्या आ गया, area is equals to root three by four into four into four centimetre square, क्योंकि साइड आपको फोर सेंटीमीटर गिवन है। I hope आपको ये बात समझ में आ रही होगी। अब देखिए आप क्या कर सकते हैं, ये फोर से ये फोर कैंसिल कर सकते हैं, ठीक है। आपको क्या मिल जाएगा, आपको मिल जाएगा area is equals to four under root three centimetre square. Area क्या आ गया, four under root three centimetre square. देखिए सिंपल एकदम क्वेश्चन है, बट यहाँ पे आपको फॉर्मूला लर्न होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। फॉर्मूला लर्न हो गया तो क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है। आपने डायरेक्ट फॉर्मूला पे आ, मतलब जो वैल्यूज़ है वैल्यू अप्लाई कर दिया, वैल्यू वहाँ फॉर्मूला में पुटअप कर दिया और आपको आंसर मिल गया।
तो आपको फॉर्मूला अच्छे से लर्न करना है। I hope आपको ये चीज़ समझ में आ रही होगी। वैसे ही मेंसुरेशन में बेसिकली आपको कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए अच्छे से और फॉर्मूला लर्न होना चाहिए और आप कैलकुलेशन मिस्टेक ना करें, फिर तो आपका क्वेश्चन रॉन्ग होगा ही नहीं। चलिए फर्दर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है A B C is right triangle right angle at A, A D is perpendicular to B C. If A B is equals to 5 centimeter, B C is equals to 13 centimeter and A C is equals to 12 centimeter, find the length of A D. देखिए आपको कहा जा रहा है कि ए बी सी क्या है, राइट एंगल triangle है। यहाँ पे आपको बनाया गया A B C right angle triangle, right angle at A, ये जो एंगल ए है ये क्या है, 90 डिग्री है। एंगल ए क्या है, 90 degree. A D is perpendicular to B C, देखिए ए डी क्या है, ये बी सी पे परपेंडिकुलर है। ए बी गिवन है 5 सेंटीमीटर, बी सी गिवन है 13 सेंटीमीटर और ए सी गिवन है 12 सेंटीमीटर। आपको क्या करना है, ए डी का लेंथ फाइंड आउट करना है। क्या करना है, ए डी का लेंथ फाइंड आउट करना है। तो देखिए सबसे पहले तो ऑब्जर्व करने वाली बात कि यहाँ पे ये जो सारी वैल्यूज़ दी गई हैं इनका यूज़ करके हम ए डी फाइंड आउट कर सकते हैं क्या। तो देखिए आप कोई रिलेशन लिख सकते हैं A B, B C, A C और ए डी में, ऐसा कोई रिलेशन लिख सकते हैं। तो आपको ये चीज़ ध्यान में आना चाहिए तुरंत कि देखिए ये ए बी जो है, ए बी और ए सी को देखिए, तो यहाँ पे आप कह सकते हैं कि ये जो ए सी है ये ए बी पे परपेंडिकुलर है, या आप बोल सकते हैं ए सी जो है ये क्या बी ए पे परपेंडिकुलर है, और ये जो बी ए है ये क्या ए सी पे परपेंडिकुलर है, क्योंकि ये एंगल क्या बन रहा है, राइट एंगल बन रहा है ना। आप इस तरीके से देख सकते हैं कि आपके पास यहाँ पे बी ए एक लाइन सेगमेंट है, दूसरा लाइन सेगमेंट क्या है ए सी, और ये एंगल क्या है 90 डिग्री। तो आप बोल सकते हैं बी ए ए सी पे परपेंडिकुलर है, या आप बोल सकते हैं सी ए जो है ये ए बी पे परपेंडिकुलर है। और यहाँ से आप इसको ज्वाइन कर दिए तो आपको triangle ए बी सी दिख रहा है। तो आप क्लियरली क्या कर सकते हैं, triangle ए बी सी का एरिया फाइंड आउट कर सकते हैं with the help of B A and A C. मुझे लग रहा है ये बात आपको समझ में आ रही होगी। अगर इसको आपने रोटेट करके कुछ इस तरीके से लिख लिया कि यहाँ पे आपके पास ए है, ये बी है और ये सी है, तो एंगल ए क्या है आपके पास, राइट एंगल। ए बी आपको गिवन है, कितना गिवन है, 5 सेंटीमीटर, और ए सी आपको गिवन है, कितना गिवन है, 12 सेंटीमीटर। तो आप देख पा रहे हैं आप आसानी से इस triangle का एरिया फाइंड आउट कर सकते हैं with the help of half into base into height. तो area of triangle A B C यहाँ से आप क्या लिख सकते हैं, आप लिख सकते हैं वन बाई टू इंटू, अगर आप ए सी को बेस एज्यूम कर रहे हैं तो A C into A B, one by two into A C into A B, तो area of triangle A B C हो जाएगा। फिर आप देखिए यहाँ पे ए डी जो है ये बी सी पे परपेंडिकुलर है और बी सी हमको पता है, दिख रहा होगा आपको बी सी यहाँ पे 13 सेंटीमीटर गिवन है। So A D perpendicular to B C है और आपको बी सी पता है, तो आप area of triangle A B C लिख सकते हैं half into B C into A D.
ठीक है, तो देखिए area of triangle A B C एक बार आपने यहाँ पे ए सी और ए बी की हेल्प से फाइंड आउट किया, फिर area of triangle A B C आपने बी सी और ए डी की हेल्प से फाइंड आउट किया। तो दोनों बार तो आपने area of triangle he find out किया, तो आप दोनों को क्या कर सकते हैं, इक्वेट कर सकते हैं या इक्वल लिख सकते हैं। और जब आप इक्वल लिखेंगे वहाँ से आप सॉल्व करके ए डी की वैल्यू लिख सकते हैं। I hope आपको समझ में आया होगा। अभी हम इसका सोल्यूशन नोट करते हैं। तो देखिए आपको क्या गिवन है, A B is equals to five centimetre, A C is equals to twelve centimetre and B C is equals to what, thirteen centimetre. So अब देखिए area of triangle A B C, अगर हम ए बी और बी सी के हेल्प से, या हम बोल सकते हैं ए बी और ए सी के हेल्प से फाइंड आउट करना चाहें तो area of triangle A B C क्या हो जाएगा, one by two into A B into A C, one by two into A B into A C. देखिए ए सी और ए बी ये आपके पास है, तो आपके पास area of triangle A B C क्या आ जाएगा, one by two into A C into A B, या बोलिए one by two into A B into A C. और फर्दर आप देखिए area of triangle A B C को आप one by two into B C into A D भी लिख सकते हैं, क्योंकि अगर आप बी सी को बेस बोल रहे हैं तो इसके करस्पॉन्डिंग अल्टीट्यूड क्या है आपके पास, ए डी। और आपको पता है एरिया ऑफ triangle क्या होता है, half into base into corresponding altitude. So देखिए बेस इंटू करस्पॉन्डिंग अल्टीट्यूड मतलब बी सी इंटू ए डी और मल्टीप्लाइड बाई हाफ आपको लिखना ही है। तो area of triangle A B C ये क्या है, half into B C into A D. अब देखिए ये भी एरिया ऑफ triangle है और ये भी एरिया ऑफ triangle है, तो दोनों क्या होना चाहिए, दोनों इक्वल होना चाहिए। दोनों क्या होगा, इक्वल होगा। तो आप लिख सकते हैं one by two into B C into A D is equals to one by two into A B into A C. One by two into B C into A D is equals to one by two into A B into A C. अब आप क्या करिए, इसको सॉल्व करिए। तो देखिए यहाँ पे हाफ इधर भी प्रेजेंट है और हाफ इधर भी प्रेजेंट है, तो आप कैंसिल कर सकते हैं, या सिंपली आप ऐसे समझिए, अगर आपको कैंसिल करने में प्रॉब्लम समझ में आ रही हो, मे भी हो सकती है कभी-कभी, तो आप ऐसे समझिए कि ये जो टू है इसको आप इधर ट्रांसपोज कर दीजिए। तो यहाँ पे ये क्या है, देखिए ये डिवाइड कर रहा है A B into A C को। अब ये जब इसको इधर ट्रांसपोज करेंगे तो ये हम इस यहाँ न्यूमरेटर में लिख देंगे। अब देखिए टू अपॉन टू ये क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, तो ये कैंसिल हो गया। तो यहाँ पे आपको क्या, आपके पास क्या बचा, आपके पास बचा B C into A D. अब आप क्या करिए, बी सी की वैल्यू पता है उसको यहाँ पे रख दीजिए, तो क्या हो गया थर्टीन इंटू ए डी। और इस साइड देखिए ये टू तो इधर हमने भेज दिया था, तो यहाँ पे क्या बचा A B into A C, और ए बी की वैल्यू कितनी है, यह है आपके पास फाइव एंड ए सी की वैल्यू है कितनी है twelve. So A B into A C ये कितना हो गया आपके पास, ये हो गया फाइव इंटू ट्वेल्व। अब इसको फर्दर सॉल्व करिए तो A D is equal to क्या हो जाएगा, A D is equal to हो जाएगा twelve into five divided by thirteen, और यहाँ से A D is equal to कितना आ जाएगा sixty by thirteen centimetre. So A D की वैल्यू कितनी आ गई सिक्सटी बाई थर्टीन सेंटीमीटर, और ए डी ही हमको क्या करना था, फाइंड आउट करना था। सो कंसेप्ट देखिए हमने क्या किया, हमने एक बार area of triangle A B C find out किया with the help of A B and A C, फिर हमने area of triangle A B C find out किया with the help of B C and A D. उसके बाद हमने क्या किया, दोनों को इक्वेट कर दिया, दोनों को इक्वल लिख दिया, और फिर हमने सॉल्व किया तो हमको ए डी की वैल्यू मिल गई सिक्सटी बाई थर्टीन सेंटीमीटर।
तो I hope questions आपको समझ में आए होंगे। देखिए सिंपल क्वेश्चन है, बहुत आसानी से आपको आ जाएंगे। सिर्फ फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है। वैसे भी मेंसुरेशन में फार्मूला रेडी रखिए और कंसेप्ट क्लियर रखिए, आपको क्वेश्चन आसानी से आ जाएंगे। यहाँ पे आपको स्क्रीन पे कुछ क्वेश्चन दिख रहे हैं। ये क्वेश्चन जो हमने कंसेप्ट पढ़ा है उसी कंसेप्ट पे बेस्ड है। सिंपल क्वेश्चन है, area of triangle पे बेस्ड है। तो आप इनको सॉल्व करिएगा। जो कुछ भी हम लोगों ने पढ़ा है वो आप नोट्स उनका उसका रेडी रखिएगा अच्छे से। आप नोट्स रेडी रखेंगे तो आपको कभी भी रिवीजन करने में प्रॉब्लम नहीं होगी, आप आसानी से रिवाइज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो जितना हम लोगों ने पढ़ा है उसको आप कंप्लीट करिए और जो क्वेश्चंस आपको दिए गए हैं सभी क्वेश्चन को अच्छे से सॉल्व करिएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में। Thank you very much.